Hello students, I am Reena Chaudhary, a member of Surajay School Dreywadi for class 3rd. Today I am here to discuss our maths unit 4, subtraction. Let us recall, subtraction means taking away. It is also called difference between two numbers. Subtraction का मतलब है, घटाना, अलग करना और दो numbers के अंतर को बताना. When a number is subtracted from itself, the answer is 0. जब किसी number को खुद उसी number से subtract किया जाता है, घटाया जाता है, तो answer 0 आता है. When 0 is subtracted from a number, the answer is the number itself. जब किसी number से 0 को घटाया जाता है, तो answer में वह number खुद ही रह जाता है. We cannot subtract a bigger number from a smaller number. हम कभी भी बड़े नंबर को छोटे नंबर से subtract नहीं कर सकते हैं. क्या नहीं कर सकते हैं? बड़े नंबर को छोटे नंबर से नहीं घटा सकते हैं. Every addition has two subtraction facts. And every subtraction has two addition facts. हर एक addition के दो subtraction facts होते हैं. उसको दो तरहां से घटाया जा सकता है. और हर एक घटाव को दो तरहां से जोडा जा सकता है. जैसे कि अब आगे exercise solve करते हुए ये चीजों को देखेंगे. Solve the following. 100s, 10s, 1s. क्या है हमारे पास 367? और हमें minus करना है, subtract करना है 53. तो 1s को 1s से, 10s को 10s से. 1s हमारे पास, ये 1s, 10s को 10s से, और 100s को 100s से. चुकि यहां पर 100s में तो कुछ नहीं है, तो कैसे करते हैं इसको? 7 minus 3 is equal to 4, 6 minus 5 is 1, 3 minus nothing, then 3 itself. इसमें से कुछ भी नहीं है. अगर यहां पर 0 भी होता, तब भी 0 subtract करने पर भी जो number होता है वह है, खुद ही रह जाता है. ऐसे ही next है. 9 minus 8 is equal to 1, 5 minus 4 is equal to 1, 4 minus 1 is equal to 3. C part में, यहां पर हमारे पास 0 है, 1s में, तो 0 से तो 8 subtract नहीं होगा, फिर यहां पर हम यह 10, 10 कहां से है हमने किया? बोरो कहां से 8, 8 left है और 9 से हमने बोरो किया, 9 में से 1 इधर किया, तो यहां पर 1 10 हो गया, और हमारा 8 रह गया. तो 10 minus 8 is equal to 2, 8 minus 5 is equal to 3, 6 minus nothing, कुछ नहीं है यहां पर. तो 6 as it is रह गया, 100s, 10s, 1s, तो 1s में हमारे पास है 6, 6 में से हमें subtract करना है 7, तो 6 से 7 तो बहुत फर्क रह जाता है क्योंकि छोटा कौन सा है 6, 7 से. तो हम फिर वही करेंगे, बोरो करेंगे कहां से, 9 से, 9 से हमने इधर बोरो किया, तो यहां पर 16 हो गया है, और 16 से हमने 7 को माइनस किया, तो 9 रहता है हमारे पास. यहां पर 8 है, क्योंकि एक बोरो किया गया था इधर, 8 minus 4 is equal to 4, 7 minus nothing, 7 itself. नेक्स्ट, 4 minus 4 is equal to 0, जब उसी नम्बर को, उसी नम्बर से हमने सब्टाक्ट किया, तो हमारे पास 0 बचेगा, कुछ नहीं. और 2 minus 5, तो 2 से तो 5 minus नहीं होगा, तो फिर वही हमने बोरो किया, कहां से किया, 9 से, 9 से इधर चला गया, तो उसलिए यहां पर 8, क्या है हमारे पास? 8, और यहां हो गया 2 से 12, क्योंकि यहां पर जो हमने 1 लिया, उसकी वैली होती है, 10, 10, तो यहां पर 12 10 हो गया हमारे पास, 12 10 से हमने 5 को सब्टेक्ट किया, और हमारे पास 7 answer आया, 8 minus 6 is equal to 2, next is 7, 104 10 और 1 1 में, और हमें सब्टेक्ट करना है 368, तो 1 तो बहुत चोटा है नमबर, यह digit बहुत कम है, तो हमने क्या करेंगे, बोरो करेंगे किस से? 4 से, यहां से, और यहां पर हमारे पास क्या बचेगा? 3, और यहां हो जाएगा 1 इधर था, और 1 बोरो किया हुआ है, तो 1 10 हमने बोरो किया, तो 11 minus हमने करना है 8 is equal to 3, और यहां पर 3 था, तो 3 से तो 6 minus नहीं होगा, then again 7 से बोरो किया, तो यहां पर 6 यह वाला बचा हुआ है तो यहां पर 13 हो गया है, तो हमारे पास क्या नमबर रहेगा? 7, 13 minus 6 is equal to 7, और 6 minus 3 is equal to 3, अब आप देखोगे, write the subtraction facts for following, 12 plus 4 is equal to 16, अब इसका subtraction facts कैसे करेंगे हम? एक बार समझ लीजिए, यहां पर solve करके देते हैं, 16 minus 12 is equal to 4, और फिर again 2 times क्यूंकि हमने करना है, मैंने पहले बताया था, कि हर एक addition के 2 subtraction facts होते हैं, वो कैसे होते हैं? 16 minus 4 is equal to 12, यह हमारे 2 facts हो गए, किसके addition के? जो यह addition थी, इसके 2 facts हो गए. Next is question number 3, Somya has rupees 150, she buys a packet of sweets for 115, how much money is she left with? अब उसके पास, उसके पास कितना था total? 150, और उसने कितना, कितने का sweet खरीदा? 115 का, अब दोनों को एक साथ रखके subtract कर सकते हैं, जो हमें मिलेगा, उसको हम कहेंगे, money left with her, जो हमें हमें answer इसका subtract करके मिलेगा, question number 4 is, there are 85 students in साहिल's class, साहिल की class में कितने बच्चे हैं? 50, he has 42 chocolates, अब उसके पास chocolates हैं 42, how many more chocolates does he need? अब उसको कितनी और चाहिए? सारे बच्चों में एक बड़ाबर distribute करने के लिए, तो जो total students हैं उनको लिखकर, और total chocolates जो उसके पास हैं उनको लिखकर, subtract कर देंगे, जो भी subtract करके आएगा, इतनी chocolate उसको और जरूरत पड़ेगी, सब बच्चों में बाटने के लिए, कुली, quick trip देखिए, subtraction can be used to find, subtraction को use किया जख सकता है, पाने के लिए, क्या पाने के लिए? What was taken away? किसको अलग किया गया है? How many more are needed? और कितने की ज़रूरत है? इस तरह से इसको हम कर सकते हैं. Question number 5 is, Sonia has 215 storybooks, Sonia के पास 215 storybooks हैं, her father gave her 12 more, उसके पापा ने 12 और दे दी हैं, तो, she gave 50 to her cousin, उसने 50 उसमें से अपनी cousin को दे दी हैं, books, how many books does she have more now? How many books does she have now? अब उसके पास कितनी हैं? तो पहले तो हम add करेंगे, जो उसके पापा ने दी हैं, जो उसके पास थी, दोनों को, और फिर, जो addition करके आएगा, उसमें से 50, subtract कर देंगे, तो, जो हमें, subtract करने के बाद, जो answer आएगा, वो होगा हमारा, जो उसके पास books अब हैं, ऐसे ही, what should be subtracted from 364 to get 295, तो हमें क्या चाहिए, subtract करने के लिए, जिससे की हमें मिले 295, किस में से? जिसमें से कर रहे हैं, subtract 364 से, तो, 364, माइनस किसको करना है, 294, 95, दोबारा लिख लेते हैं, 364, माइनस करना है, 295, फॉर से नहीं जाएगा 5, क्योंकि 4 कम है, तो फिर वहीं बोलो करेंगे, कैसे? इस पेस कम है, 14 हो जाएगा, 14 में से आप 5 माइनस करोगे, तो 9 हमारे पास रह जाएगा, और 6 में से, क्योंकि वहाँ जा चुका है, तो यहाँ पर हमारे पास 5 ही रहेगा, 5 से भी 9 नहीं जाएगा, तो फिर अगेन, बोलो कर लिया हमने, तो यहाँ पर 2 लेफ्ट है, और यहाँ 15 हो जाएगा, तो 15 माइनस 9 is equal to 6, और 2 माइनस 2 यहाँ पर 0, तो हमारे पास 69, हमें सब्ट्रेक्ट करना होगा, 295 पाने के लिए, ऐसे ही, सब्ट्रक्शन ओफोर डिजिट नंबर्स, विदाउट बोरोईंग, विदाउट बोरो किये हुए, आप अगली एक्सेसाईज में, सब्ट्रक्शन सीखेंगे, जैसे, एक्जांपल देख लिजिए, वन्स, टेंस, हंड्रेड, थाउजन, तो 1, 2, 3, 4, हमारे पास कितने डिजिट हो गया है, 4, यहां पर है नंबर, वन्स में क्या है, 3, 3, 3 से 3 मैनस करना है तो, 0, 6 में से हमें, 1 मानस करना है तो, 5, 7 में से 2 सब्ट्रेक्ट करना है तो, 5, 8 में से 4 सब्ट्रेक्ट, then 4, ऐसे ही सारी exercise आप solve करेंगे without borrowing, यहाँ पर एक remember के लिए है जो हमें याद रखनी है, पाते हैं, अब भी the bigger number from which the smaller number is subtracted is called the minuant, जो बड़ा number होता है, जिसमें से छोटा number subtract किया जाता है, उसे minuant कहते हैं, the smaller number which is subtracted is called subtract, उसको subtract कहते हैं, किसको जो छोटा number हम बड़े number से subtract करते हैं, उसको, for example, if you subtract 6,342 from 9,078, then 9,078 is minuant and 6,342 is subtract, subtreehand, subtreehand, जो number हम subtract कर रहे हैं, छोटा number, जिसको subtract कर रहे हैं, और जिससे कर रहे हैं, बड़े वाले number से, उसको minuant कहते हैं, so students, I hope you understand, take care, good bye.